इपड़ इक Continental Shelf मेध ओकवेल अपड़ एपिरोजनिक मुमेंट शूपिच थे, अपड़ एपड़ एपिरोजनिक मुमेंट शूपिच थे, वाट अपन्स तो इस Continental Shelf? इट अपलिफ्ट्स, आपलिफ्ट्स आइनका धीनी पर्तिक्लर सेग्मेंटेशन इतलाँ पत्सरा, अपड़ वाटर इककड़ वरकु राव, वाटर इककड़ आई पोते, अन्टे इककड़ न्यू क्रस्ट फॉर्म है इनत्ते कड़्सर, इक पतिकलर प्रॉसी्नि मनम, मझान्का अपलिफ्ट्स फॉर्ट्स तफॉर्स्ट्स, अरव अपलिफ्ट्ट्स, अन्य impeachment नं वाटरोच्च, अपलिफ्ट्स्ट्स इमर्ज्ज्ट्स अपॉर्स्ट्स, अने सेग्मेंट अवारोच्च, इस दिस एसे स्लियर, if in epirogenic movement, if we are having upward epirogenic movement, then we shall be having process of upliftment of land or emergence of the coast. Upliftment की चाला example सुननाई सर, इंडिया लो नलूर लो हुंदी, काटिया वारलो, raised beaches सुननाई, तिरुनो वेल्ली लो हुंदी. आतलागे, emergence of coast की best example लेंदी सर, इंडिया लो उन्टे, eastern coast of India, which is an example of this. मी केटला देल सर उन्टे, लेक कोलेरू एदेटे हुंदो, आदी मुंदू लगून, कानी, इपटिक्रिक्रलर अप्लिफ्ट आओडोम वल्ला, लेक कोलेरू लोपल को चाहिसेंने, लेक कोलेरू राले, लेत उच्छिनेगा अबटिक्स इनलेंड गांतर स्थिंगे. Now, in लेक कोलेरू, rainwater is distributed. Are you getting this point?